Okay बच्चों, आज हम पढ़ेंगे chapter number 10, cooking. Okay, यहाँ पे दो पिक्चर्स हैं, देखिए आपकी बुक में। What they are saying, sir why do we bake a cake, why can't we fry a boil it. बच्चों ने पूछा कि हम केक को बेक क्यों करते हैं और हम इसे बॉयल या फ्राई क्यों नहीं कर सकते। Then second pick में देखिए किड्स, अब सर ने Answer किया, kids food that we eat can be cooked using different methods. Okay, हम जो फूड खाते हैं उसे हम अलग-अलग मेथड से कुक कर सकते हैं। Cake is baked and eggs can be boiled और फ्राइड। जैसे केक को हम बेक करके बनाते हैं एंड एग को हम बॉयल भी कर सकते हैं एंड फ्राई भी कर सकते हैं। Okay, all of us need food to stay fit and healthy. हम सभी को फिट और हेल्दी रहने के लिए, स्वस्थ रहने के लिए फूड की ज़रूरत होती है। Early humans ate raw food because they did not know how to cook. जो पहले के लोग थे वो कच्चा फूड खाते थे क्योंकि उन्हें भोजन को पकाना नहीं आता था। Human being started cooking food after the discovery of fire. और मनुष्यों ने खाने को पकाना कब सीखा? जब उन्होंने आग जलाना सीखा। However, not all food item need to be cooked. जैसा कि सारे फूड आइटम को कुक करने की ज़रूरत नहीं होती है। Vegetables such as cucumber, radish and carrot can be eaten raw. कुछ वेजिटेबल्स जैसे कुकुम्बर, रेडिश, कैरेट ये हम कच्चे भी खाते हैं। Vegetables such as ladies finger, potato and gourd need to be cooked. और हमें कुछ वेजिटेबल को पकाने की ज़रूरत होती है, उसे हम कच्चा नहीं खा सकते। उसमें कौन-कौन से वेजिटेबल्स हैं? पोटैटो है, गॉर्ड्स हैं। गॉर्ड मतलब जैसे आप सब्जी होती है लौकी, तोरई, ये ऐसे सब्जियां होते हैं जिन्हें हम रॉ नहीं खा सकते, इसे हमें पका के खाना पड़ता है।
Cooking make food soft, tasty and easy to chew and digest. जब हम फूड को कुक कर देते हैं देन वो सॉफ्ट हो जाती है, टेस्टी हो जाती है and easy to chew and digest, चबाने में इजी होता है एंड जल्दी से डाइजेस्ट हो जाती है, पच जाती है। It also kills germs present in the food. And जब हम फूड को कुक करते हैं देन उसमें जो भी जर्म्स होते हैं वो किल हो जाते हैं। People use different methods for cooking a variety of dishes. लोग बहुत सारे मेथड यूज़ करते हैं अलग-अलग डिशेस को बनाने के लिए। Cooking with water. We cook food in many ways. In some method of cooking, water is used. In some methods, food can be cooked without water. Food को हम कई तरह से कुक कर सकते हैं। किसी मेथड में हम वाटर यूज़ करते हैं एंड किसी मेथड में बिना वाटर के कुक करते हैं। तो आगे हम पढ़ेंगे कि हमारे कुकिंग मेथड्स कौन-कौन से होते हैं। Okay, the first method is boiling. Boiling is one of the simplest method of cooking. The food item along with water is placed in a pan or a wok and boiled. Rice, pulses, vegetables and eggs are cooked by boiling. Milk is boiled to kill germs present in it. Boil is a one of the simplest method. सबसे सिंपल मेथड होता है। जस्ट उसको क्या करते हैं, जो भी हमें बॉयल करना होता है, जिस फूड को, वेजिटेबल्स को, राइस को, पल्सेस को, एग को, जस्ट हम बर्तन में रखते हैं, देन वाटर उसमें रखते हैं एंड वाटर बॉयल होता है एंड जो भी हम कुक कर रहे होते हैं वो कुक हो जाता है। Milk is boiled to kill germs present it. Okay, milk को जब हम बॉयल करते हैं तो मिल्क में जो भी जर्म्स होते हैं वो किल हो जाते हैं। Number 2 is steaming. Food can be steamed in a pressure cooker और अ स्टीमर। फूड स्टीम होता है, जिसमें स्टीम मीन्स जब हम भाप में कोई चीज़ पकाते हैं तो वो स्टीमिंग मेथड कहलाता है। तो वो हम प्रेशर कुकर में भी पका सकते हैं, देन स्टीमर भी आता है उसमें भी पका सकते हैं। Water is poured in a utensil and boiled. Water को हम रखते हैं बर्तन में और बॉयल होने देते हैं। The steam which rises from the boiling water cook the food. And जब उसमें से स्टीम राइज होता है, उठता है, देन फिर वहाँ पे जो फूड रखा होता है उसके ऊपर वो भाप से पक जाता है। जैसे dhokla, idli and momos are cooked by steaming. Dhokla, idli and momo कैसे पकता है? स्टीम होके कुक होता है। Steamed food is healthy because no oil is used. और स्टीम्ड फूड जो होता है वो बहुत हेल्दी होता है क्योंकि उसमें ऑयल का यूज़ नहीं होता, उसको पकाने में ऑयल का यूज़ नहीं होता है। Cooking without water. Food is cooked without water by frying, baking, grilling and roasting the ingredients. अभी तक हमने जो कुकिंग मेथड पढ़े, बॉइलिंग एंड स्टीमिंग, वो वाटर यूज़ करके कुक होता है। एंड अब हम पढ़ेंगे जो कि बिना वाटर के कुकिंग हम कर सकते हैं। ओके, नंबर वन कौन से है? Frying. Frying is a method of cooking food in hot oil और ghee. When food is completely soaked in hot oil or ghee in a pan, it is called deep frying. Okay, जब हम हॉट ऑयल और घी में कुक करते हैं किसी भी फूड को, देन उसे हम फ्राइंग कहते हैं। और जब बिल्कुल डूब जाता है, जो भी हम घी या ऑयल पैन में रखते हैं एंड हम जिस भी फूड को कुक करते हैं वो कम्प्लीटली सोक्ड हो जाता है, ऑयल को डीपली सोक कर लेता है, देन उसे हम डीप फ्राइंग कहते हैं। जैसे पूरी, samosa, pakoras and chips are cooked by deep frying. Okay, when food is cooked in less oil it's called shallow frying. जिस भी फूड को हम थोड़े से ऑयल के साथ कुक करते हैं उसे हम कहते हैं शैलो फ्राइंग। जैसे paratha, cutlets, pancake and omelettes are cooked by shallow fryings. जिसमें हम थोड़ा ऑयल यूज़ करके फ्राई करते हैं उसे हम शैलो फ्राइंग कहते हैं। Food cooked rapidly over a high heat while stirring fast is called stir frying. And जब भी हम फूड को कुक करते हैं बहुत तेज़ हीट में, देन उसको हम क्या कहते हैं? Stir frying. Fried food contains a lot of oil and should be eaten in less quantities. Fried food जो होता है बहुत ज़्यादा ऑयल यूज़ होता है उसको कुक करने में, इसीलिए उसको बहुत ही कम क्वांटिटी में खाना चाहिए क्योंकि वो हेल्दी नहीं होता है। Okay, now baking. In baking food is cooked in an oven और अ माइक्रोवेव ओवन। जब हम फूड को बेक करते हैं तो किसमें बेक करते हैं? ओवन में या फिर माइक्रोवेव ओवन में। Food is heated for a long time without exposing it directly to flame. ठीक है, हम जब बेक करते हैं फूड को तो वो हीट में होता है, बहुत ज़्यादा टाइम तक हीट में होता है, लेकिन उसमें फ्लेम नहीं लगती। जैसे गैस चूल्हा होता है तो उसमें फ्लेम निकलती है, आग निकलती है, आँच होती है ना, उससे पकता है। बट माइक्रोवेव ओवन में हीट होता है बट फ्लेम नहीं होता। Breads, cake and biscuit are made by baking. Bread, cake and biscuit bake होके कुक होता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये बेकिंग ट्रे है एंड यहाँ पे ओवन में ये बेक हो रहा है। फ्राइंग कैसे हो रहा है? वॉक में ऑयल है एंड पूरियाँ तली जा रही हैं, देन वो फ्राई हो रहा है। नेक्स्ट कुकिंग मेथड हम देखेंगे। Turn the page. Grilling. In this method of cooking, food is cooked on a metal grill. Heat is applied to the food by placing heated charcoal under the grill. Sometimes a grill pan can be used to grill food. This method of cooking is used to cook meat and vegetable quickly. Meat, paneer and sandwich are usually grilled. Grill कैसे होता है? मेटल की ऐसे ग्रिल होती है, देन उसको रखते हैं, उसके नीचे क्या होता है? चारकोल, कोयला होता है, उसको हीट करते हैं, देन फिर जो आँच निकलती है उससे हम कुक फूड को ऊपर रख के कुक करते हैं। एंड ग्रिल करने पे कुक बहुत जल्दी, फूड बहुत जल्दी कुक हो जाता है। जैसे आपने देखा है यहाँ पे क्या रखा हुआ है, कॉर्न रखा हुआ है एंड कॉर्न हीट से अपने आप यहाँ पे कुक हो रहा है। Okay, next is roasting.
Food is roasted by cooking it over a fire or in an oven. Hot air envelopes the food and cook it evenly on all sides. Meat, fish, vegetables, chapatis and dry fruit are cooked by roasting. Roast कैसे होता है? या तो हम उसे ओवन में रखते हैं, ठीक है, ओवन में रख के रोस्ट करते हैं, हॉट एयर उसमें लगता है, देन फिर फूड कुक हो जाता है, चारों तरफ से इवनली एक जैसा कुक हो जाता है। ओके, एंड जब हम रोस्ट करते हैं तो बहुत बार रोस्टिंग में कोई भी ऑयल यूज़ नहीं होता, ठीक है, वाटर भी यूज़ नहीं होता है कई बार, तो वो हेल्दी होता है। हम रोस्ट करके भी खाना खा सकते हैं, वो हेल्दी होता है। अब हम पढ़ेंगे वेसल्स फॉर कुकिंग। हम किस तरह के बर्तन कुकिंग के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। Vessels used for cooking food are known as cooking vessels और कुकिंग यूटेंसिल्स, ठीक है। जो भी बर्तन हम यूज़ करते हैं कुक करने के लिए फूड, उसे हम कुकिंग वेसल्स कहते हैं या कुकिंग यूटेंसिल्स कहते हैं। They are made of different materials such as stone, wood, clay, iron, steel, copper and aluminium. और जिस भी बर्तन में हम कुकिंग करते हैं वो किस किस मटेरियल से बने होते हैं? स्टोन से बना होता है, वुड से भी बना होता है, क्ले से बना होता है, मिट्टी से बने होते हैं ना बर्तन, आयरन लोहे से, स्टील, कॉपर एंड एल्यूमिनियम से बने बर्तन में हम फूड कुक करते हैं। Vessels made of clay are known as earthenware. और जो वेसल्स, जो बर्तन मिट्टी से बने होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? Earthenware. Vessels used in oven are made of glass and a special type of plastic. और जो हम बर्तन यूज़ करते हैं ओवन में फूड कुक करने के लिए, वो या तो ग्लास का बना होता है, शीशे का बना होता है, या फिर एक तरह के प्लास्टिक का बना होता है जिसमें कि हम ओवन में फूड कुक करते हैं। Baking tray are made of aluminium. और बेकिंग ट्रे किस मटेरियल का बना होता है? एल्यूमिनियम का बना होता है। Cooking vessels made of ceramic absorb heat. And जो कुकिंग वेसल सेरेमिक का बना होता है वो हीट को बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, जल्दी एब्जॉर्ब करता है हीट को। They stay hot even after cooking has finished. और वो काफ़ी टाइम तक गर्म ही रहता है, जब कुकिंग फिनिश भी हो जाती है फिर भी वो काफ़ी टाइम तक हीट रहता है, हॉट रहता है, गर्म रहता है।
Non stick utensils have a special coated on a surface that prevents food from sticking to the bottom of the utensil. Okay, non stick utensil कैसे होते हैं? उनके ऊपर एक स्पेशल कोट होती है, वो क्या करती है, फूड को चिपकने नहीं देती बर्तन में। Food in these utensils can be cooked with very less oil. और ऐसे बर्तन में जब फूड कुक होता है तो बहुत ही कम ऑयल यूज़ करके हम उसमें फूड को कुक कर सकते हैं। नॉन स्टिक यूटेंसिल्स में बहुत ही कम ऑयल यूज़ करके हम फूड को कुक कर सकते हैं। नाउ हम देखेंगे कुकिंग इक्विपमेंट्स। सबको दिख रहा है? Okay. Cooking equipments. Different kind of equipments are used for cooking. They are used to generate the heat required to cook the food. ठीक है, डिफरेंट काइंड ऑफ इक्विपमेंट्स, हम बहुत तरीके के इक्विपमेंट्स यूज़ करते हैं फूड को कुक करने के लिए और वो अलग-अलग तरह के हीट जनरेट करते हैं, जैसे oven, toaster, griller, OTG, gas stove, microwave ovens, tandoor, earthen chulha and solar cooker are some examples of cooking equipments. कैसे कैसे होते हैं? ओटीजी होता है, ओवन होता है, माइक्रोवेव ओवन, गैस स्टोव होता है जो जिसमें सिलेंडर लगा होता है, तंदूर होता है, अर्थन चूल्हा, मिट्टी का चूल्हा होता है, सोलर कुकर्स होते हैं जो सूरज की धूप से जो एनर्जी मिलती है उससे खाना कुक होता है। ठीक है, ऐसे ये इक्विपमेंट्स होते हैं हमारे कुकिंग इक्विपमेंट्स। ये नाम आप लोग लर्न कर लीजिएगा। Okay, some cooking equipments such as microwaves, OTG and tandoor provide dry heat. कुछ इक्विपमेंट्स कैसे होते हैं जो हमें ड्राई हीट प्रोवाइड करते हैं, जैसे microwave oven, OTG and tandoor. Earthen chulha and gas stove produce open flame. And earthen chulha and gas stove क्या होता है? ओपन फ्लेम। उसमें हमें आग दिखती है, आँच दिखती है ना, जैसे गैस में आँच हमें दिखती है कि हाँ फ्लेम हाई हुआ, मीडियम हुआ, लो हुआ, इस तरह से उसमें ओपन फ्लेम हमें दिखती है। नेक्स्ट पेज पे जाएंगे। नाउ अब हम पढ़ेंगे कुकिंग फ्यूल्स। ठीक है, फ्यूल्स मतलब होता है ईंधन। हम कुकिंग के लिए किस किस तरह के ईंधन यूज़ करते हैं वो देखेंगे। Heat is produced by burning substance called fuels. हम जो भी हीट के लिए, हीट प्रोड्यूस करने के लिए हम जिस भी चीज़ को बर्न करते हैं, जलाते हैं, उसे हम कहते हैं fuels. Different kind of fuels are used for cooking. और अलग-अलग तरीके के ईंधन हम यूज़ करते हैं कुकिंग करने के लिए। Firewood, coal, charcoal and cow dung cake are used in chulhas और अंगीठी। ठीक है, अंगीठी या चूल्हा में हम कौन-कौन से फ्यूल यूज़ करते हैं? फायरवुड, जलाने वाली लकड़ी, कोयला एंड काउ डंग, गाय के गोबर से बने हुए जो होते हैं सूखे सूखे से, उसमें उसको हम यूज़ करते हैं चूल्हा या अंगीठी में जलाने के लिए। These fuels are burned and used by people living in small towns and village. And इस तरह के फ्यूल कहाँ यूज़ होते हैं? स्मॉल टाउन या विलेज में, गांव में यूज़ होते हैं। Kerosene Kerosene is a liquid fuel used in kerosene stove in different places of our country. Kerosene एक लिक्विड फ्यूल होता है जिसे कि हम स्टोव में यूज़ करते हैं और ये कहीं कहीं पे यूज़ होता है। पहले यूज़ होता था बहुत ज़्यादा, अब कम यूज़ होता है। लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस एलपीजी, जो हम सबके घरों में आज दिखता है, हम सब यूज़ करते हैं, is the most common fuels used in town and cities. ठीक है, बहुत कॉमन फ्यूल हो गया है जो कि हम सबके घरों में है, दिखता है। एलपीजी सिलेंडर होता है जो गैस चूल्हे में लगाते हैं पाइप के थ्रू एंड हम फूड कुक करते हैं। It is supplied in cylinders that are attached to the gas stove with pipes. Okay, in many cities LPG is supplied through pipelines and बहुत सारे शहरों में ऐसा भी होता है जो पाइपलाइन के थ्रू एलपीजी सप्लाई होती है। येलो कलर की पाइप लगी होती है ना हमारी बिल्डिंग के ऊपर, तो उससे भी एलपीजी सप्लाई होती है। Kettles, toaster, microwave oven and many other cooking equipments use electricity as a fuel. कुछ ऐसे इक्विपमेंट्स होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हैं फ्यूल के रूप में, जैसे माइक्रोवेव कैसे चलता है, हम प्लग लगाते हैं बोर्ड में, देन फिर माइक्रोवेव ऑन हो जाता है। टोस्टर, इलेक्ट्रिक केटली, ये ऐसे इक्विपमेंट होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं। The heat of the sun produce solar energy, और जो हीट हमें सन से मिलता है, सूरज से मिलता है, उसे हम क्या कहते हैं? सोलर एनर्जी कहते हैं। Solar cooker use this energy to cook food. Okay, solar cooker क्या करता है? सन की एनर्जी, सोलर एनर्जी यूज़ करता है कुक फूड करने के लिए, फूड कुक करने के लिए। However food in solar cooker get cooked slowly.
LPG, electricity and solar energy do not produce any smoke. LPG, electricity and solar energy किसी भी प्रकार का स्मोक प्रोड्यूस नहीं करती, ठीक है, धुआँ नहीं निकलता ना जब भी वो जलता है। लेकिन therefore they are known as clean fuel. ये क्या होते हैं? क्लीन फ्यूल होते हैं। On the other hand firewood, coal, charcoal, cow dung and kerosene produce smoke and pollute the air. And इसके अलावा ये जो firewood, coal and cow dungs and kerosene से हम फ्यूल यूज़ करते हैं, उससे क्या होता है? स्मोक प्रोड्यूस होता है एंड हम एयर भी पॉल्यूट होता है, पॉल्यूशन भी होता है एयर में। Okay, now the healthy food. Food need to be washed and cooked properly before eating. Food को क्या करना चाहिए? बहुत अच्छे से वॉश करना चाहिए, देन फिर प्रॉपरली कुक करके खाना चाहिए। Washing cleans the food and cooking kills the germ present in it. ठीक है, वॉशिंग क्या करता है? जब हम कुक फूड को धुलते हैं, वॉश करते हैं तो वो साफ़ हो जाते हैं। देन जब हम उसको कुक कर देते हैं तब उसमें जो भी जर्म्स होते हैं वो किल हो जाते हैं। Over cooking spoils the nutrients present in food. And जब हम बहुत ज़्यादा कुक कर देते हैं फूड को तब उसके अंदर जो भी पोषक तत्व होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। Food that is eaten raw should be washed carefully and eaten fresh. और जो भी फूड हम रॉ कच्चा खाते हैं वो बहुत अच्छे से वॉश होना चाहिए, साफ़ होना चाहिए एंड देन हम, उसे हमें ताज़ा ताज़ा खाना चाहिए। Food that has low level of nutrients is called junk food. Jin food में बहुत ही कम न्यूट्रिएंट्स होता है, पोषक तत्व होता है, उसे हम जंक फूड कहते हैं। Chips, ice cream, burger and donuts are example of junk food. Junk food is unhealthy. Okay, fresh food cooked at home has plenty of nutrients that we need to be healthy. And जो घर में बना हुआ खाना होता है वो ताज़ा खाना होता है, अच्छा होता है एंड वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि वो हमें हेल्दी बनाता है। Turn the page. Eating with family. We eat 3 meals in a day. हम दिन भर में कितने मील्स खाते हैं? 3 मील लेते हैं, breakfast, lunch and dinner. Okay, we should always try to eat these meals on time. और हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम बिल्कुल टाइम पे खाना खाएं।
Eating with family is also important as it encourage togetherness. और फैमिली के साथ खाना खाना बहुत अच्छी बात होती है, ठीक है, इससे टुगेदरनेस इंकरेज होता है, हम एक साथ हमारा आपसी प्यार बढ़ता है। We should try to eat at least one meal of the day with our family members. और दिन भर में एक मील, कम से कम एक मील तो हमें सारे फैमिली मेम्बर्स के साथ में मिलके खाना चाहिए। Food is cooked at home for all the members of family. And घर पे ही सभी फैमिली मेम्बर्स के लिए खाना कुक होना चाहिए। However, different kind of food are cooked for people as per their age and nutritions requirements. And क्या होता है घर में अलग-अलग एज के लोगों के लिए, जैसे बच्चों के लिए कम मिर्ची वाला खाना बनता है और हेल्दी फूड होता है। एंड, uh, अगर कोई बुज़ुर्ग है हमारे घर में, देन उनके लिए जल्दी से डाइजेस्ट हो जाने वाला खाना बनता है। Okay, family members who are sick are given special food. और अगर कोई बीमार है तो उसे अलग से, अ, स्पेशल फूड मिल, बनाना पड़ता है उनके लिए, which help them to get well quickly, जो कि उन्हें बहुत जल्दी से ठीक होने में हेल्प करता है। Infants drink milk and are given special baby food. जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए हमें बेबी फूड बनाना होता है, या तो वो सिर्फ दूध पीते हैं। Young children eaten plenty of fresh vegetables and fruits so that they grow healthy. And जो थोड़े से बड़े बच्चे होते हैं उन्हें फ्रेश वेजिटेबल्स खाना चाहिए एंड फ्रूट्स, जिससे कि वो बहुत हेल्दी रहें और जल्दी से ग्रो कर जाएं। Very old members of the family need soft and less spicy food that's is easy to digest. जो बहुत ओल्ड मेंबर्स होते हैं फैमिली में हमारे, उन्हें सॉफ्ट एंड लेस स्पाइसी, कम मसालों वाले खाने की ज़रूरत होती है, जो कि जल्दी से डाइजेस्ट हो जाए। ओके, नाउ रैप अप देख लेते हैं फटाफट से। Food can either be cooked और ईटन रॉ। ओके, हम कच्चा भी खा सकते हैं फूड को एंड कुक करके भी। Cooking kill germs, make food soft, tasty, easy to chew and digest. Cooking क्या करता है? जर्म्स किल करता है, फूड को सॉफ्ट बनाता है, टेस्टी बनाता है एंड चबाने के लिए और डाइजेस्ट करने के लिए इजी बनाता है।
Boiling and steaming are some of the method of cooking using water. Okay, boiling and steaming कैसा मेथड है जिसमें कि हम वाटर यूज़ करते हैं। Frying, baking, grilling and roasting are some of the method of cooking without water. And frying, baking, grilling and roasting ऐसा कुकिंग मेथड है जिसमें कि हम वाटर यूज़ नहीं करते। Different type of utensil and stoves are use for cooking. हम कई प्रकार के बर्तन यूज़ करते हैं कुकिंग करने के लिए। Fuels are materials that are use as a source of heat. Fuels क्या होता है? ऐसा मटेरियल होता है जो कि सोर्स ऑफ हीट, हीट का सोर्स होता है जिससे कि हम हीट लाते हैं फूड कुक करने के लिए। It is important to eat clean, healthy and well balanced food. Member of a family eat different kind of food depending on their age and nutrition requirements. Okay, हमें clean, healthy and well balanced food खाना चाहिए, मतलब पोषक तत्व हमारे खाने में अच्छे से होना चाहिए। एंड हर एज के लोगों के लिए, फैमिली मेम्बर्स के लिए अलग-अलग फूड एंड न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट होती है और हमें वैसा ही फूड खाना चाहिए। नाउ हम ब्रशअप देखेंगे। Fill in the blanks with the correct answer. Okay, <clears throat> number 1 is dash can be eaten raw. अब बताइए, pulses, lady fingers, cucumber and rice में से हम कौन सा फूड ऐसा है जो कच्चा खा सकते हैं? This is cucumber. The right answer is cucumber. Number 2, dhokla is cooked by baking, grilling, steaming, frying. Which? This is steaming. A cooking method which is unhealthy is baking, steaming, frying, boiling. बताइए, it is frying. Number 4 is a fuel that does not pollute the air is LPG, firewood, coal, wood, which is LPG. Okay. The 5 is dash is known as a clean fuel. Firewood, coal, solar energy and wood. कौन सा होता है clean fuel? Solar energy. Okay, <clears throat> इसे आप लर्न करेंगे। नाउ हम देखेंगे यहाँ पे छोटा सा सुडोकू है। देखिए इसमें क्या है, find the name of 6 method of cooking, 3 name of food, 2 types of fuel and 1 cooking equipment from the word grid. Okay, word grid में से हमें ये, ये निकालना है। क्या निकालना है? 6 method of cooking, 3 food. देखिए यहाँ पे कुछ निशान लगा हुआ है, क्या है? Coal, this is coal. Okay, now Cake, OTG, frying, roasting, food idli, steaming, grilling. Okay, gas यहाँ पे था ही, बॉइलिंग। <coughs> नाउ क्लियर? ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एंड उसके बाद आप सॉल्व करते रहिए। ओके ओके, चलिए ट्रू फॉल्स देखेंगे। Boiling is an unhealthy method of cooking, this is false. Boiling तो हेल्दी मेथड होता है। Grilling food need a lot of oil, false. हम फूड को बहुत कम ऑयल में भी, लेस ऑयल में ग्रिल करते हैं। All family members should try to eat at least one meal together, it's true. All food need to be cooked before eating, false. Food cannot be cooked without heat, true. हम फूड को बिना हीट के तो कुक नहीं कर सकते, हमें हीट की ज़रूरत होती है। वो हीट चाहे हमें फायरवुड से मिले, चाहे ओटीजी से मिले, चाहे एलपीजी फ्लेम से मिले, हमें हीट की ज़रूरत होती है, या फिर वो सोलर एनर्जी से मिले। Okay, now Question and Answer देखेंगे। चलो बिल्कुल क्विक Question एंड Answer देखेंगे एंड इसके आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। The question number 1 and answer this is, why do we cook food before eating? Okay, cooking makes food soft, tasty and easy to chew and digest. ठीक है, इसलिए हम फूड को कुक करते हैं। Question number 2 and answer. What are the different materials used for making cooking vessels? For cooking vessels used materials in stone is stone, wood, clay, iron, steel, copper, aluminium, glass, plastic and ceramic. ये मटेरियल हम यूज़ करते हैं कुकिंग वेसल्स को बनाने के लिए। You can take screenshot. Question number 3 and answer. Why should we eat together in a family? Because it encourages togetherness. Question number 3 and 4 के भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एंड अपनी कॉपी में डन करिए ये। ओके, राइट करेंगे। What are cooking methods? Write about any 3 of them. Different method of cooking food before meal are called cooking method. कौन कौन से मेथड यहाँ पे 3 लिखने को बोला है यहाँ पे, देन हम 3 मेथड लिखेंगे, boiling, baking and frying. Okay, And this is the question number 5 and answer. What is junk food? Why is it un- unhealthy? Food that has low level of nutrients is called junk food because junk food lack all essential nutrients. इसलिए हम इसे अनहेल्दी करते हैं क्योंकि जो भी हमारे ज़रूरी पोषक तत्व होते हैं वो जंक फूड में नहीं होते हैं। That, that's why it is called unhealthy food. You can take a screenshot and अपनी EVS की नोटबुक में कंप्लीट करेंगे। ओके, यस।